पिछले एक साल में तिंदुए के हमले की लगातार बढ़ती संख्या से परिशान है गिर्श सासन के आसपास का इलागा अभी तक तेरा लोगों को खा चुके हैं तिंदुए रात को खेट में काम करने से भी डर लग रहा है किसानों को किसान से लेकर गाँवालों तक और साथ में राच्किय अनेता सब कोई तेंदुओं को मार डालने की मांग कर रहा है पर क्या मार डालना ये सही उपाय है क्या सोच रहा है वन विभाग तेंदूए के हमलो और वन विभाग के तेंदूओं को पकड़ने की कोशिशों के बारे में पिछले एक साल के आकड़े क्या कहते हैं उसके बारे में आज जाने की कोशिश करेंगे वाइल लाइफ से भरपूर प्रकूरूती से भरपूर गाड जंगल में है गिर सासर और इसे गिर के जंगल के नस्दीक में जुनागर अमरेली पोरबंदर और गिर सोमनाथ ऐसे चार जिलों में तेंदूओं की तादाद 600 से भी ज्यादा हो चुकी है जो की अब खत्रा बनता जा रहा है खेतों में काम कर रहे किसानों को अब देर रात तक खेतों में काम करने से डर लग रहे मजदूर खेतों में काम करने के लिए नहीं आ रहे पर क्या तेंदूओं को मार डालना यही उपाए है कितने तेंदूओं को मार डाले क्या सभी आदम खोर हैं क्या कहता है एक साल का आकड़ा पिछले एक साल में कुल चार जिलों में तेंदूओं की संख्या देखे तो 600 से भी ज्यादा है जुनागड में 350 से भी जादा गेर सोमनात में 111 अम्रेली 206 पोरबंदर 16 अभी तक वनविभाग ने 238 तिंदूओं पकड़े जिसमें 171 फिर से जंगल में छोड़ दिये गए जबकि आदम खोर 50 तेंदूओं निगरानी में रखे गए थे जिसमें से 2 की मौत हो गई है 48 अभी विजाम वाला जुनागड और सासन के रेस्क्यू सेंटर में जेल में कैद है एक साल में आदम खोर बने तेंदूओं ने 61 लोगों पर हमले किये जिसमें 13 लोगों की मौत हो गई जबकि 200 मवेशियों पर हमले किये हैं वन विभाग मानों मृत्यू पर 4 लाख रुपे जबकि दूद दे रहे हो ऐसी ही गाय या भेश की मौत पर ज्यादा से ज्यादा 30,000 रुपे मौावजा देता है अभी भी आदम खोर बन रहे हैं तेंदूए को पकड़ने के लिए जुनागर, गिर सोमनाथ, अमरेली और पोरबंदर में 200 से भी ज्यादा पिंजरे रखे गए हैं पर पकड़ में आ रहे हैं सभी आदम खोर तेंदूए तेंदूए से बचने के लिए कुछ उपाई भी बताते हुए फ़ारेस्ट रधिकारी डॉक्टर श्रिवास्ताव करते हैं ऐसा अगर अटैक करता है तो उसको आप मवेशी को खाने दीजिए क्योंकि अगर उसकी भूख पूरी हो जाएगी तो मानव को अटैक नहीं करेगा रही आपके नुकसान की बात तो सरकार की जो भी योजना है उसके हिसाब से हम उसका कंपनसेशन देते हैं तीस जार रुपे तक का कंपनसेशन अगर गाय या भैंस अगर मिल्चिंग है दूद देती है तो इतना मिलता है इससे तरह से और भी पकरा गेंटा वगरे में भी जितने भी मवेशी होते हैं उसमें हम सरकार के तरफ से योजना है दिये जाते हैं सभी तिंदूओं को पकड़ना नामुम्किन है पर तिंदूओं की बढ़ती तादात को देख बर्थ कंट्रोल पर विचार कर रहा है वह विभाग भारत में आज तक ये किसी भी प्राणी के लिए नहीं लिया गया नर्णै पर तिंदूओं की बढ़ती संख्या और जंगल बाहर निकलने पर मानव जाती से हो रहे संघर्ष के चलते बहुत जरूरी अभी वन विभाग निकेंद्र सरकार को इस बात के लिए अपना विचार प्रगट किया है अगर मंजूरी मिलती है तो नगर प्रजाती के लिए डेवलप्मेंट को नियंत्रित किया जाएगा जु झाल